आप देख रहे हैं समचार एजन्सीफ इंडिया में साइं नियूज। हैं किस कदर घरों में पानी भरा हुआ है दरसल यह नजारा हम आपको दिखा रहे हैं सिवनी शहर के विवेक अनंद बाड का विवेक अनंद बाड में पुराना लड़या महला महला होता था लड़या महला के अंदर आप देख सकते हैं पानी कितना जादा यहां बरा हुआ दिख रहा है दरसल पानी यहां पर पानी का भराओ इतना ज्यादा नहीं होता था आप देख सकते हैं यह खड़े हुए है एक सजन और उनके घुटने तक पानी है जब की सड़क से काफी उपर उनका घर बना हुआ है लोगों का आरोप है कि जब से र सब्सक्राइब होने से पानी की निकासी बहुत कम हो गई नाला उनों चोटा कर दिया गया रेलवे के डिप्टी चीफ इंजिनियर मनीश लावन करकी मनमानी लगातार जारी रही सांसर डॉक्टर धालसिंग विसेन हुआ करते थे लगातार ही उस वक्त समाचारे इजिंस ए पिंडिया के द्वारा देखिए कितना पानी यहां भरा हुआ आपको दिख रहा होगा आप देख सकते हैं किस कदर पानी भरा हुआ है डॉक्टर डालसिंग विसेन को समचारे जिन से पिंडिया की साई नियूज में लिम्टी की लाल्टेन में लगातार ही इस बारे में बत नहीं हैं शहर की अनेक चग्वों पर इस तरीके की स्थितिया निचली बस्तियों में बन जाती हैं विवे का नंद वाल्ट का यह हम आपको नजारा दिखा रहे हैं देखिए किस तरह यहां पर पानी सड़कों पर भरा हुआ है यह तस्वीरे सुबह सवेरे की हैं इसके बा पाँच और फाड़े पाच फीट पानी भी वहां पर एकत्रों को चुका था यहां पर हम आपको एक बाल दिखा रहे हैं विवेका नंद वाल्ट का दूसरे हिस्ट नजारा जहां पानी लगाता बैता हुए नजारा रहा है जिला दिकारी सुष्री संस्कृती जैन को दिका पाई दे रहे होंगे उनकी कमर तक पानी है समझ सकते हैं आपके यहां पर किस कदर इस्थिती भयावाय रही होगी 10 सितंबर 2014 को विदायक दिनेश्राय लगबग 8-7-8 साल पहले बुद्वारी में इस तरह पानी भारा था और उनके द्वारा पतलून अपनी उठाई गई और वहां पर भी गए और आज भी वे यहां पर गए दोनों जगए जाने में एक समानता है जो आपको बताते हैं कि विदायक दिनेश्राय जब पहली बार 2016 में बुद्वारी में गए थे तब भी तकनीकी अमले जो नगरपालिका का तकनीकी अमला था उसमें वे ही अधिका कि पारियों के खिलाफ कोई कारवाही नहीं हो पाई लाखो करोड़ों रुपे फूख दिये गए कहीं नीचे से नाला बना दियागा पर इसका निकाल नहीं निकल पाया यह जो अब आम आपको नजारा दिखा रहे हैं मठ बंदर के पीछे का नजारा और वाहवासियों का क कारण पूरी जल प्लावन की इस्तिती निर्मित हो जाती है कुछ लोगों के द्वारा जब हमने उन्हें से चर्चा करी तो आफ़ रिकार्ड उन्होंने कहा कि विधायक भी ऐसा प्रतीत होता है आम जन्ता की दरह जाते हो जबकि अगर विधायक मौके पर जा रहे हैं तो अब कहने ते के आथ साल में आप इस जपानी की एक निकासी की विवतस्ता ही डीarshты मों और ऑगार वी धर्लक निलंबित करना चाहिए उनकी वेतन वरद्धियां रोकनी चाहिए ये ने आप सुनाते हैं सबसे निचलाइब छेत्र होता है तो यह हर बारिश में 15-20 में गंटा आधा गंटे के बारिश में यह पानी लगबक एक विट भर जाता है लेकिन आज को जो बारिश कंटीनी हुए उससे दो समस्य हुई है कि रेल्वे लाइन ने जो बाउंडरी वनाई थी वह लगबक 40-50 इस बारिश में उस बारिश में उस दीवार के डहने के कारण यह पूरा पानी हो पूरा समान पैसे पूरा बरबाद हो चुका और दूसरा के यहां पर बर्माइया अवस्ताइ पन्जिवाج करो यह रहा है वहलेगा रोह इसह कि भगवान तो बहुत विकट समस्या है तैसिल्दार मेडम आई प्रशासन भी आया देखा कुछ वश्चा है हो रही है कुछ नहीं हो सकती जो संभाव हो रही है जो संभाव नहीं है वह इस्थिति यही बनी रहे कि अभी जो हम लोग भूख प्यासे मर रहे हैं उन लोगों की व्यवस्ता तो करवाएं कर दो अद्मी करो आए अज पानी दाना सब जो हो गया है बेंग गया है अब खाने की व्यवस्ता कोन कर आएगा अब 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 अन्दर चाल चल खाया आप देखो पूरा बहंग आए घ बुजुर के पापा है चोटी सी बच्ची है उनके घर में दो जोड़वा चोटी बच्ची है सब को रेस्क्यू करके हमने तीसरे मकान में लेगा है और सबसे बड़ी समस्य जो है जिसको प्रशासन को सबसे पहले ध्यान देना चाहिए वो यह है कि बारिश के पानी है ठीक है उसका समधान हो जाते है तो यह सब्दी कितम हो जाएगी अज जैसे मेरे घर में कलमोर चट्की है अब मेरे घर मेरे 20 अदमी रोका है और सब गटनवार पानी में पूरे बैठे है अब उनकी खान पिन की विवास्ता अब अब में जोगानों को मैं कहां से खेला दूँ य करें जैसाब जैसे जट्ती गल्तिया हो रही है यह सब रेलवे से हुई है पहले जो था बिर्टिस का लिखान खे उसमें कभी हमारे घरों में पानी नहीं हुआ और ये लडाई हमारी 2021 से चल रही है यह रेलवे से लेकिन प्रसासन से भी चल रही लेकिन कोई ध्यान नहीं चली है, क्ली वहां से खुद्वा के जी जाए जानों, नज टीन नाली ऑनी उस्की लेविल ऑनी is your पूरा पानी और मट किनारे का पानी के ओवर फुन होने के बार आज पूरे धरों में होता है इस तरह आप देश रहेंगे कि कमर कमर तक यहां पर मौनलम पानी कुछा है रोहों के खाने अनाज पानी सब रहना खाने मुस्किल हो चुता है हम महलेवासी दारा सुबे से नगरपालिका के अधिकारियों को, SDM मैडम को, तैसिलदार मैडम, कलेक्टर मैडम सभी को फोन किया गया लेकिन अभी तक 11 वारा वाज तक किसी यह अचा पता नहीं था विदायक जी के आने के वाद ही नगरपालिका की टीम आई और उसके बाद अभी भी आप देख रहे हैं रेस्ट्यू के नाम पे कोई भी लोग नहीं है चोटे चोटे जोटो चार्टा साल के बच्चे आज भी धरों में हैं लेकिन उनको किसी तरह से बाहर ना निकाला जा पानी की ना रहने की चुछेता यहां नहीं दे जा रहे हैं और हम लोग को कर्मचारी तरह से बहुत बड़ी एक लापरवाई यहां बरती गई तो इसके बड़ी जटना है मानशन लोग इतना जो पानी है गंदा पानी है तिस जो इस को आड़ी बोजन पानी की विवस्ता करा रहा है सुभाद 6 वजे से लेकर अभी आज नौ दस वजे अभी कारिये लोग आ रहे हैं जिस दो बजना अभी तक उनके खाने पीने की विवस्ता नहीं हुई है चोटे सुने के बड़े तक के बढ़े तक के बुज़र्ग भी है और उनके रहने की विवस्ता भी है यह अभी तक के यहां पर आप देख सकते कोई भी एक टीम का प्रसासन को प्रसासन देख भी यह चाहे अदर कोई भी विवाग का कोई यहां पर मवजूद नहीं है यह आपको हम दिखाया हमने कि क्या कहना है यहां के निवासियों का सुना आपने क्या कहना था मौला की निवासियों का दरसल इस मामले में एक और आशंका यह है कि नगरपालिका के अधिकारी कहीं जलादिकारी संस्क्रति जैन को यह ना कह दें कि इस साल या इस दिन 10 सितंबर 2024 को बहुत ज़्यादा बारिश होई जिसके कराण यहां पानी बारिश के आकड़े सीवनी में लेंडर काड़े को वालों के पास होते हैं जलादिकारी चाहें तो 4-5 सालों के आकड़े देख लें जितना यह बारिश जितना पानी 10 सितंबर को हुआ है 2023 में, 2022 में, 2021 में, 2020 में, 2019 में, 2018 में, 2017 में कब इतना पानी गिरा हूँ और तब क्या इस तरीके की इस्तितियां निर्मित हुई थी जाहर है कहीं न कहीं अधिकारियों के द्वारा वरिष्ट अधिकारियों को भरमाने का प्रियास किया जाता है बारिश हर साल होती है, हर साल बारिश होने के बाद अगर इस तरह की इस्तितियां बने और ये जो आपको हम देख रहे हैं आपके इस तरह से अगर विधायक खुद वहां मौझूद रहे तो विधायक को मुख्यमंत्री को ये चीज बतानी चाहिए कि नगरपाली का परिशद के करमशारी अधिकारी इमानदारी से काम नहीं कर पा रहे हैं तक्नीकी प्रभाग के विशेशकर इमानदारी से काम नहीं कर पा रहे हैं जहां सड़क बनती हैं सड़क ओकड़ जाते हैं जो फुटपात बनते हैं फुटपात ओकड़ जाते हैं पुदवारी में पानी भरा की सड़क हैं जो एस्पी बंगले से कलेक्टर मंगले वाली सड़क ति उसकी जाच भी अभी तक पूरी नहीं हो पाई है अधिर क्या वज़ा है कि नगरपाली का परिशद के मामले में चाहे नगरपाली का परिशद पर भारती जंता पार्टी का बिज रही हो तब कॉंग्रे तो इसकी पूरी जवाब दे ही, यह देखिए यहां पुविदायक स्वेम जा रहे हैं, अभी तक घुटने घुटने पानी है और इसके बाद उनके पानी बढ़कर पूर नगरपाली का देक्ष राजिश त्रवेदी भी उनके साथ हैं, राजिश त्रवेदी से भी पूछा पूर निर्मित हुई हैं अथ्वा नहीं, तो यह इस्तितिया यहां सिवनी की हम आपको दिखा रहे हैं, इस सबसे मुख्यमंत्री को, मुक्य सच्यों को अवगत कराया जाना चाहिए, उमीद की जानी चाहिए कि जलादिकारी संस्कृती जैन इस मामले में स्वयम संग्यान लेंगे और जो नार की पीड़ा यहाँ पर नागरिक भोग रहे हैं उससे उन्हें कहीं न कहीं मुक्ती दिलाने की दिशा में जलादिकारी संस्क्रती जैन प्रयास अवर्श्य करेंगे इस तरीके की उमीद सीवनी के नागरिकों को जलादिकारी संस्क्रती जैन से होना इंजिनरिंग से उनी में अपनाई जानी चाहिए जलादी कारी संस्क्रती जाए नगर अपने निवास के करीब बावबली चौक पर पहुँच जाएं कभी जादा बारिश होती हो अगर वह वहाँ चली जाएं तो बारिश में बावबली चौराहा भी तालाप के मानिंद नज क्या वजए है निर्मान निर्मान खरीद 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 नगर पाली के पास इकलोता यहीं काम रह गया है शेश शायद फिर से एक बार हम दिखाते हैं देखिए किस तरह पानी यहाँ बहरा हुआ है नगर पाली का परिशद किस तरह का काम कर रही है नगर पाली का बहुत विधायक दिनेश राय खुद उस बच्चे को वहां से एकबाली का को वहां से यहां ना रहे है उन्हें तुस सब मालूम होगा उन्हें चाहिए कि नगरपाली का मुख्य नगरपाली का अधिकारी जहित जिम्मेदार जो इसके लिए हैं चाहिए पूर्व में पदस्त रहे हैं उनके निलंबन की अनुशन शाह उनके द्वारा की जाए जिलादिकारी संस्क्रति जैन को ये सारी चीज़ें दिखाई जाए और उन अधिकारियों के जो यहां पर अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन करीने से नहीं कर पा रहे हैं पसंद आ रहे हैं तो आप ऐसे लाइक सब्सक्राइब शियर जरूर कीजिएगा लिम्म्टी की लाइटेन का 670 वा एपिसोड लेका पात जल्दा चुनोंगे फिलाले जाइस लेने चाहेंगे जैहिन कर दो में अर से जाइस से लोटोंगे जैह् हैं झाल